Hello guys, welcome back to my channel. And आज हम बात करेंगे Boss and a Baby the series के फाइनल एपिसोड के spoiler के बारे में, जो कि नेक्स्ट फ्राइडे को आने वाला है। तो पिछले एपिसोड के मुताबिक गन के मॉम के कहने पर चेयर गन को छोड़कर चला गया था, पर चेयर गन से ये भी कहकर गया था कि वो गन के पास वापस आ जाएगा, इसलिए गन चेयर का इंतज़ार कर रहा था। पर दोनों ही एक दूसरे को बहुत ही मिस कर रहे थे, इतना कि दोनों को ही अपने आसपास हमेशा ही दोनों दिखाई देने लग रहा था। गन भी चेयर को कहे मुताबिक सभी के साथ खाना खाने जाता था, पर वो कुछ खा नहीं पाता था क्योंकि उसको वहाँ पर भी चेयर दिखाई देता था। इवन गन को अपने घर पे भी चेयर के साथ बिताए गए मोमेंट्स दिखता था। इधर चेयर को भी हर वक्त गन की आवाज़ सुनाई देता था। तो गन की ऐसी हालत देखकर मिसोए जैक को चेयर से बात करने को कहती है। तो सभी दोस्त मिलकर चेयर से पूछते हैं कि वो क्यों गन को छोड़कर ऐसे आ गया है। तो चेयर कहता है ऐसा गन की मॉम ने करने को कहा है, पर वक्त आने पर वो गन के पास वापस चला जाएगा, वो बस किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहा है। ऐसे ही देखते ही देखते चेयर के फाइनल ईयर का रिजल्ट आ जाता है, जिससे चेयर बहुत ही अच्छे मार्क्स से पास हो जाता है और अपना विनिंग ट्रॉफी और सर्टिफिकेट लेकर वो गन के ऑफिस जाता है उससे मिलने। तो गन को देखकर चेयर अपने घुटनों पर बैठ जाता है, जिसको देखकर गन शॉक हो जाता है और चेयर से पूछता है कि वो क्या कर रहा है। तो चेयर अपना ट्रॉफी और सर्टिफिकेट गन की तरफ आगे करके उससे कहता है, will you be my boyfriend? Chair की ये बात सुनकर गन को समझ नहीं आता कि उसने अभी जो सुना क्या उसने बस सही सुना। तो चेयर अपने एज यूजुअल बिहेवियर की तरह बातें करते हुए गन के कैबिन के अंदर चला जाता है और सोफे पर बैठने जाता है कि तभी गन आकर चेयर को सोफे पर सुला देता है और उसके ऊपर आकर चेयर के फेस पर बहुत सारी किस करता है, क्योंकि वो चेयर को इतना मिस जो कर रहा था। फिर शायद गन और चेयर के बीच में अपनी रिलेशनशिप को लेकर कुछ बातचीत होता है, जो कि नेचुरल मैटर है, क्योंकि दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। फिर उस रात चेयर गन को अपने घर पर लेकर जाता है, क्योंकि चेयर को गन के बिना अपना छोटा सा रूम भी बहुत ही बड़ा और बोरिंग फील हो रहा था। तो फ्रेश होने के बाद चेयर गन को उसके बिस्तर पर धकेल देता है और गन के ऊपर बैठकर उससे कहता है, आपका हैप्पीनेस, आपके स्माइल वापस आ चुका है और अब ये आपको छोड़कर कहीं नहीं जाएगा। इतना कहकर चेयर गन के होठों पर किस करता है। फिर हम एक सीन देखते हैं जहाँ पर गन और चेयर किसी रेस्टोरेंट पे थे और इस सीन से मुझे लगता है कि गन चेयर को अपने फैमिली से मिलवाने लेकर गया होगा और आखिर में गन की मॉम भी समझ चुकी होंगी कि स्टेटस से प्यार नहीं मापा जा सकता है, प्यार तो दिल से होता है, कब किससे हो जाए किसी को पता नहीं चलता।
और उनका बेटा भी च से बहुत प्यार करता है और च भी गन से बहुत प्यार करता है, इसलिए ही तो वो गन को प्रॉमिस करता है कि, कि अब से वो हमेशा गन को खुश रखेगा। पर इस सीन से पहले या बाद में एक और क्यूट सीन है जहाँ पर गन और चेयर रेडी हो रहे थे, तो गन चेयर को खींचकर अपने गोद में बिठा लेता है और उसके गाल पर किस करके कहता है love you so much. Gun की बातें सुनकर चेयर बहुत ही शाय फील करता है और इस शाइनेस को छुपाने के लिए वह गन से कहता है what is sweet talker. पर मेरे ख्याल से अब च को गन की ऐसी हरकतों पे शाय फील करना थोड़ा सा कम कर देना चाहिए, क्योंकि ट्रेलर में हम ऐसे सीन एक और बार देखने को मिला है तो सीरीज में तो बहुत बार होगा। फिर ट्रेलर के आखिर में हम देखते हैं गन चेयर को कहीं पर लेकर जा रहा है और च गन से कह रहा है मैं ऐसा दिखाने की कोशिश करूँगा कि मुझे नहीं पता कि तुम मुझे कोई सरप्राइज़ देने वाले हो। तो इसका मतलब गन चेयर को कोई सरप्राइज़ देने वाला है, पर चेयर उसको पहले ही जानना चाह रहा था पर गन ने नहीं बताया होगा। तो क्या आपको भी जानना है कि ये सरप्राइज़ क्या है? तो इसके लिए नेक्स्ट एपिसोड देखना मत भूलना। ओके गाइस, spoiler में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और bl spoiler के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।